प्यारे दोस्तों कैसे हैं? अगर हम यह जालना चाहते हैं कि मेरा आधार कार्ट जीमेल आइडी और मुबाइल से लिंग्ड है या नहीं? या आप अपने आधार कार्ट के नंबर को विरिफाई करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? आज की इस वीडियो में हम लोग यही सीखें है कि मेरे आधार कार्ट से मोबाइल नंबर लिंग्ड है या नहीं है और अगर लिंग्ड है तो कौन सा मोबाइल नंबर है जो लिंग्ड है या जीमेल आइडी लिंग्ड है तो कौन सा जीमेल आइडी लिंग्ड है हम भूल चुके हैं तो उस चीज़ को हम कैसे चानेंगे और सीखेंगे कि मेरा आधार कार्ट नंबर जो है वो किस मुबाइल नंबर और जीमेल से लिग्ड है तो इसी चीज़ को आज इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं लेकिन उसे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर फॉस्ट राम विजिट किये ह तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी तपा लेजिए कर ताके आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके हैं तो चलिए अब लैट्टॉप के स्क्रीन पर चलते हैं वहाँ चलकर सिंखते हैं कि कैसे हम लोग ज पर्विश्स का ऑप्षं मिल जाएगा यहां आने के बाद यहां आने के बाद पूस्ट बहुत सारे मिलते हैं वेरिफाइन अधार नंबर वेरिफाइए इमेल आइड़ी और मोबाइल नंबर और वर्चुल आइड़ी नंबर का इसी तरह आफलाइन एके का भी आप्षन मि जाता है आपका आधार खोगे हैं लॉक कराना चाहते हैं तो उसका भी आप्शन मिल जाता है अगर आपको जहना अपने आधार का मोबाइल नंबर और इमेल आइडी वेरिफाइग करना चाहते तो इस वाले आप्शन पर क्लिक करेंगे और यहां पर इंटर 12 डिजिट आधार नंबर या इमेल डाना तक धैन आप कैप्चर को पर क्लिक करेंगे तो चलिए पहले कैप्चर को डाल चुके हैं करेंगे घर मोबाइल नंबर पर एक जो है one time password जो है ना send कर दिया जाएगा उस OTP को यहां पर डाल जाएगा जैसे OTP send यहां पर लिग दिया OTP send to your registered mobile number उसके बाद उस OTP को यहां पर इंटर करना होता है अब यहां आने का बद नीचे में हम उस OTP को डाल देंगे ये OTP हम जैसे ही डालेंगे उसके बाद हम करना होगा Proceed to Verify उसके बाद हमारा Clear करेंगा है या नहीं है तो चलिए हम सबसे पहले अपना OTP को Enter इसके अंदर कर लेते हैं OTP completely डालने के बाद हम जैसे ही Proceed पर Next बढ़ते हैं तो हमें मिलता है The Mobile Number Matches with Our Records यानि कि दोनों में से किसी एक को डालना था पहले हमने डाला था Mobile Number उसके बाद डाला थी इमेल आइडी तो अगर हम पहले वाले में इमेल आइडी जाते तो मेल को भी वेरिफाई करता तो यहां पर इस तरह से हम जो है वेरिफाई कर लेते हैं